तो दोस्तों आज है 17 अगस्त 2022। मार्केट के अंदर आज बहुत ही शानदार रिकवरी हमें देखने को मिला, जहां पे निफ्टी पहुंच चुका है 17,900 के ऊपर, ऑलमोस्ट 17,944 पॉइंट पे आज क्लोजिंग दिया, लगभग 0.67% तेज़ी के साथ। बहुत सारे शेयर के अंदर आज तेज़ी देखने को मिला, बहुत सारे शेयर के अंदर आज गिरावट भी देखने को मिला। बट आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे कंपनी के शेयर के ऊपर जिसके अंदर दोस्तों कंपनी का प्रमोटर खुद अपना स्टेक रेस किया लास्ट एक वीक के भीतर, और आज शेयर के अंदर 11% के ऊपर हमें जंप देखने को मिला सीधा सीधा। तो कंपनी का नाम है आपके सामने आईटी सेक्टर का एक बहुत ही शानदार कंपनी जिसका नाम है happiest mind technology limited. 2020 में इसका मार्केट में आया था, लिस्ट हुआ था, लिस्टिंग के टाइम पे भी अच्छा लिस्टिंग गेन दिया, उसके बाद भी हमने देखा शेयर होल्डर के लिए काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न कमा के दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर आज के दिन ऑलमोस्ट 11% के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया एक हज़ार एक सौ तेरह रुपये पे। अच्छा, अब पहले बोलिए कि कौन-कौन कल शेयर्स टू बाई टुमारो वाला वीडियो देखा था रात में, जिसमें मैं हैप्पीएस्ट माइंड को आज बाई करने का रिकमेंड भी दिया था। तो अगर हम बात करें शुरुआत के समय पे तो हर किसी के पास मौका था, क्योंकि देखिए हज़ार रुपये के आसपास शेयर ओपन हुआ, उसके बाद एकदम से शेयर सीधा सीधा पहुंच गया 11% ऊपर, लगभग ग्यारह सौ तेरह रुपये पे आज शेयर क्लोजिंग दिया। अब चलिए सीधा मैं आपको बिना किसी टाइम वेस्ट किए न्यूज़ के ऊपर लेकर चलता हूँ। बाकी डिस्कशन क्या आपको आगे बाई करना चाहिए या कौन सा लेवल पे बाई करना चाहिए, कंप्लीटली हम डिस्कशन करेंगे। तो सारे व्यूअर्स को, सारे फैमिली मेम्बर्स को मैं रिक्वेस्ट करूँगा पूरा अंत तक वीडियो को जरूर देखना। तो बेसिकली ये न्यूज़ बाहर आने के बाद ही हमें शेयर के अंदर इतना तेज़ी देखने को मिला। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अपडेट आज यानी 17 अगस्त 2022, happiest mind technology limited most bullish insider is top key executive Ashok Soota. Ashok Soota कौन है? जो है हैप्पीएस्ट माइंड का owner, and their holding value went up by 3.3% last week. जी हाँ दोस्तों, लास्ट एक हफ्ते के भीतर अशोक सूटा जी ने, जो कि हैप्पीएस्ट माइंड का प्रमोटर है यानी कंपनी का ओनर है, उन्होंने खुद अपना जो स्टेक है लगभग 3.3% रेस किया, मतलब बढ़ चुका है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि पहले इनके पास कितना स्टेक था, मतलब जून क्वार्टर का जो लेटेस्ट अपडेट आया है तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो प्रमोटर का स्टेक तो टोटल 53.25% का था। उसके अंदर जो अशोक सूटा जी का स्टेक था, देखिए पहले जब मार्केट में लिस्ट हुआ था तब 40.90 का था, उसके बाद देखिए एकदम सेम ही था, मतलब कोई इंक्रीज हमें देखने को नहीं मिला। जून क्वार्टर के अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग 40.91% का स्टेक था अशोक सूटा जी के पास। अभी लास्ट एक हफ्ते के भीतर, मतलब अगस्त के महीने पे एक हफ्ते के भीतर लगभग 3.3% स्टेक रेस किया। अब देखिए ये सारे जो अपडेट आता है ये एकदम इमीडिएट नहीं आता, क्योंकि इतना बड़ा स्टेक रेस हुआ है तो उसका जो बल्क डील वो आते आते थोड़ा टाइम लगता है। तो जिस वजह से न्यूज़ दोस्तों लगभग एक हफ्ते बाद हमें बाहर आता हुआ नजर आया, और जैसे ही बाहर आया सीधा सीधा आ, जो शेयर है शेयर में आग लग चुका। और इसका जो अपडेट है ऑफिशियल अपडेट आपको नेक्स्ट क्वार्टर की जो रिजल्ट के आसपास जब शेयर होल्डिंग पैटर्न का यहाँ पे अपडेट होता है तो उस टाइम पे आपको पता चलेगा। तो फिलहाल अगर हम बात करें 40.91% से सीधा सीधा अभी पकड़ लीजिए पकड़ लीजिए कि लगभग 43 पॉइंट ऑलमोस्ट 44 परसेंट के आसपास हो चुका है अशोक सूटा जी का स्टेक। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। काफ़ी अच्छी बात क्यों है? अब देखिए, आप इस कंपनी को एकदम अच्छे से नहीं जानते, मैं भी उतना अच्छे से नहीं जानता। जो भी बाहर यहाँ पे अपडेट है, जो भी यहाँ पे डेटा बाहर प्रेजेंट है, उसके ऊपर बेस करके हम डिस्कशन करते हैं। बट कंपनी का जो मेन प्रोमोटर है या कंपनी का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, उन्होंने खुद दोस्तों कंपनी को सबसे अच्छे से जानते हैं, क्योंकि उनको हर एक बिजनेस का इंसाइट मालूम होता है। तो जिस वजह से दोस्तों कंपनी का जो प्रोमोटर खुद अपना स्टेक रेस कर रहा है, मतलब फ्यूचर के लिए अगर हम बात करें, इसमें बहुत बड़ा कोई धमाका होने जा रहा है, बहुत बड़ा कुछ आपको देखने को मिलेगा आगे। तो जिस वजह से ये बेसिकली काफ़ी अच्छा न्यूज़ है। और उसी के साथ साथ दोस्तों आज तो ग्यारह परसेंट का अपर सर्किट, मतलब अपर सर्किट नहीं, ग्यारह परसेंट के ऊपर हमें तेज़ी देखने को मिला, बट कल भी इसके अंदर हमें ये तेज़ी सस्टेन करता हुआ नज़र आ सकता है शुरुआत के समय पे ही, क्योंकि देखिए आज मार्केट क्लोज हो जाने के बाद भी लगभग 5950 क्वांटिटी का शेयर उसी लेवल के आसपास बाइंग प्राइस पे आप देख सकते हो, बाइंग साइड में ए मॉडल लग चुका है। आज की डेट पे अगर हम बात करें तो लगभग जब मार्केट क्लोज हो गया उसके बाद जो अपडेट आया है आप देख सकते हो, आज टोटल जो नंबर ऑफ शेयर ट्रेडिंग हुआ है लगभग 45 लाख के आसपास, थोड़ा सा कम, जिसके अंदर डिलीवरी काफ़ी ठीक ठाक या आप बोल सकते हो डिसेंट डिलीवरी हमें देखने को मिला। यानी आज के दिन शेयर के अंदर कोई बहुत बड़ा इंटरडे ट्रेडिंग या ऐसे कुछ हमें देखने को नहीं मिला। सिंपल सी बात है, लोग यहाँ पे डिलीवरी उठाना पसंद कर रहा है। तो देखिए 16.59% की हमें डिलीवरी देखने को मिला, तो काफ़ी अच्छी बात है। और कंपनी दोस्तों काफ़ी अच्छी कंपनी है, मतलब अगर हम बात करें जिस टाइम पे दूसरे बड़े बड़े आईटी सेक्टर कंपनी हमने देखा कि मार्जिन का इतना बड़ा इशू चल रहा था, चाहे Infosys हो, चाहे TCS हो, चाहे wipro को तो छोड़ दीजिए, उसका तो इस बार नेट प्रॉफिट भी गिरा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो उस केस में ऐसे इतना टफ सिचुएशन पे happiest minds जैसे छोटे कंपनी का जो परफॉर्मेंस आप देख सकते हो कितना ज़्यादा इनकरेजिंग आया। चाहे हम रेवेन्यू की बात करें पैंतीस परसेंट के आसपास जंप, उसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो नेट प्रॉफिट के अंदर भी लगभग सत्तावन परसेंट के ऊपर जंप, अर्निंग पर शेयर के अंदर भी जंप देखने को मिला। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि कंपनी अपने मार्जिन को लेके काफ़ी अच्छा मैनेज किया, जिस वजह से मार्जिन के अंदर भी हमें काफ़ी जंप देखने को मिला इतना सब कुछ होने के बाद भी। तो काफ़ी अच्छी प्रमोटर या काफ़ी अच्छी मैनेजमेंट है, इतना आप पकड़ सकते हो। अगर हम बात करें लास्ट एक महीने पे शेयर के अंदर करीबन थर्टी परसेंट के आसपास हमें तेज़ी देखने को मिला। तो चलिए ये तो सारे अपडेट हो गया happiest minds के ऊपर। अभी हम बात करेंगे टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर बेस करके आपका आगे का रणनीति। तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है, आप अगर इस चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, कल रात को ही मैं शेयर्स टू बाई टुमारो में डिस्कशन कर रहा था कि happiest minds के अंदर कभी भी एक बहुत बड़ा विस्फोट हो सकता है, एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट हो सकता है। फाइनली दोस्तों आज ब्रेकआउट भी हो चुका है। जो लोग कल का वो वीडियो देख के बाई किया था, आज की डेट पे एक ही दिन के भीतर भीतर दोस्तों दस ग्यारह परसेंट की प्रॉफिट में बैठे हैं, तो काफ़ी अच्छी बात है। बट उसके साथ साथ दोस्तों ये नहीं कि हमेशा आपको लालच में आके इन्वेस्ट करना चाहिए, गलती से नहीं। ये तो खुद दुनिया का सबसे सफल इन्वेस्टर वॉरेन बफेट जी बोलते हैं कि हमेशा दोस्तों यहाँ पे प्रिपेयर रहिए। मार्केट अगर यहाँ पे ज़्यादा बुलिश हो रहा है तो उस केस में आप थोड़ा सा वेट कर जाइए, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो happiest minds की केस में भी कुछ मार्केट वैसा ही हमें देखने को मिला। आरएसआई इंडेक्स लगातार बढ़ते बढ़ते 82.70 तक पहुंच चुका है। मार्केट भी दोस्तों ऑलमोस्ट अपने जो भी गिरावट हुआ था जून के महीने पे कम्प्लीटली मतलब टोटल रिकवर नहीं हुआ, बट निफ्टी अगर हम सेंसेक्स की बात करें ऑलमोस्ट यहाँ पे बहुत हद तक रिकवर कर चुका है। तो इस केस में दोस्तों मार्केट काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हो आज की डेट में अनस्टेबल भी है, उसके साथ साथ happiest माइंड की शेयर भी काफ़ी हद तक पहुंच चुका है। जैसे कि आर एस इंडेक्स के ऊपर बेस करके शेयर आज के दिन पे ओवरबॉट जोन पे पहुंच चुका है। साथ ही साथ देखिए इसका जो बोलिंजर बैंड है जिसका अपर बैंड का नंबर निकल कर है एक हज़ार चौवन रुपये, उसके भी ऊपर निकल गया। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, कोई भी शेयर हमेशा के लिए बोलिंजर बैंड की बाहर नहीं रह सकते। जैसे कि देखिए happiest माइंड कुछ टाइम पहले बाहर आया था, क्या हुआ उसका नतीजा, फिर से हमें उसको अंदर आना पड़ा, थोड़ा बहुत करेक्शन। तो ये जो करेक्शन का सिचुएशन आता है उस टाइम पे आपको एंट्री लेना चाहिए, जिस वजह से मैं आपको इसके पहले भी रिकमेंड किया था, इवन लास्ट डे भी रिकमेंड किया था कि इसके अंदर आप धीरे धीरे बाई कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है क्योंकि मौका चल रहा था। आप अगर इस पर्टिकुलर लेवल पर भी बाई किया तो मैं बोलूँगा अच्छी रेट में आपने मिल गया, तो आज की डेट में बस पेशेंस के साथ होल्ड कीजिए। बट अगर हम बात करें कि आपको अभी बाई करना चाहिए तो यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा अभी बाई करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। अब देखिए शेयर ऊपर की तरफ, इसके पहले भी हमने देखा था जब गिरावट हुआ था शेयर ऊपर की तरफ रिकवर करने की कोशिश किया था। एक बार बारह सौ के आसपास रेजिस्टेंस फेस किया, दूसरे बार बारह सौ से थोड़ा सा नीचे में रेजिस्टेंस देखने को मिला था और नीचे शेयर को सपोर्ट दिया था हज़ार रुपये का लेवल। तो इस केस में मैं आपको बोलूँगा आपका जो बाइंग लेवल रहेगा, इन केस अगर happiest माइंड की शेयर के अंदर गिरावट होता है, शेयर फिर से हज़ार के आसपास पहुंच जाते तो उस केस में आप हज़ार से लेकर हज़ार पचास के बीच में happiest माइंड के अंदर एंट्री ले सकते हो। बट ऐसा ना हो कि अगर happiest माइंड के अंदर तेज़ी देखने को मिला और शेयर पहुंच गया बारह सौ रुपये के ऊपर, ना सिर्फ पहुंच गया स्टेबल हो गया शेयर, तो उस केस में आप बारह सौ रुपये जाने के बाद ही यहाँ पे आप बाई करना। तो लोअर साइड में लेवल आपको मैं बता दिया बाइंग का, अपर साइड में बता दिया। बाकी आपके पास अगर शेयर है, चाहे आप प्रॉफिट में हो या लॉस में हो, आप इसके अंदर होल्ड कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए मैं बोलूँगा बहुत ही बढ़िया कंपनी आपने चुना है जो कि लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा आपको रिटर्न कमा के दे सकता है। बस पेशेंस रखना उतना, ठीक है, क्योंकि आईटी सेक्टर भी अभी धीरे धीरे रिकवर होना शुरू हो चुका है। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और आपके पास अगर ट्रेडिंग करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में आप DEMAT Account क्रिएट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, चलिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।